सारस्वत ब्राह्मण ब्राह्मणों का एक समूह है जो कि सरस्वती नदी के किनारे रहने वालों के वंशज हैं। इनकी उत्पत्ति दधीचि ऋषि से हुई थी। दधीचि ऋषि के पुत्र सरस्वती, सरस्वती के पुत्र सारस्वत मुनि हुए। इन्हीं के ये वंशज हैं। यह लोग ज़्यादातर कश्मीर,गोवा, कर्नाटक और केरल में पाए जाते हैं। महाज्ञानी रावण सारस्वत ब्राह्मण ही था। सारस्वत ब्राह्मण पांडित्य कार्य करते हैं और साथ ही साथ अन्य व्यवसाय भी करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सारस्वत दिवस 9 जून को मनाया जाता है। कल्हड़ के राजतरंगिणी में विंध्याचल के उत्तर में रहने वाले पांच ब्राह्मणों में से एक ब्राह्मण सारस्वत ब्राह्मण ही है। कर्नाटक और केरल में अधिकांश गौड़ सारस्वत ब्राह्मण माधवाचार्य के अनुयायी हैं, जबकि चित्रपुर सारस्वत ब्राह्मण शंकराचार्य जी के अनुयायी हैं। जबकि कुछ और विशेषज्ञ ये बताते हैं कि गोवा सहित अधिकांश सारस्वत अब वैष्णव हैं। सरस्वती नदी भारत में प्राचीन वैदिक सभ्यता का हिस्सा है। वैदिक ग्रंथों में वर्णित सरस्वती नदी 1900 ईसा पूर्व के आसपास सूख गई थी, जिसके कारण उस क्षेत्र से ब्राह्मणों का भारत के अन्य हिस्सों की ओर पलायन हुआ। सारस्वत ब्राह्मणों के दक्षिण की ओर प्रवास को स्कंद पुराण में समझाया गया है। परशुराम जी सारस्वत को तिरहुत से लाए थे। कोंकण ने उन्हें केलोसी और कुशास्थल गांवों में बसाया। ये निवासी आकर्षक, अच्छे व्यवहार वाले और हर संस्कार में कुशल थे। शांता दुर्गा, मंगेश, मेहालसा, नागेश और महालक्ष्मी देवता उनके साथ कोंकण गए थे। सारस्वत भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी भाग में विस्तृत क्षेत्र में फैले हुए थे। एक समूह तटीय सिंध और गुजरात में रहता था। यह समूह उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन के बाद बॉम्बे राज्य में स्थानांतरित हो गया। एक समूह विभाजन पूर्व पंजाब और कश्मीर में पाया गया। ये भी पाकिस्तान में स्थित पंजाब के हिस्से से दूर हो गया। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद दक्षिणात्रय सारस्वत ब्राह्मण के नाम से जानी जाने वाली एक और शाखा अब भारत के पश्चिमी तट पर रहते हैं। बलूचिस्तान से उत्पन्न होने वाले सारस्वत ब्राह्मणों को सिंधुर कहा जाता था और उन्हें निम्न जाति का माना जाता था। उनके पास भगवान श्री रामचंद्र की पूजा पाठ किया करते थे। वे लोग भगवान श्री रामचंद्र और परशुराम जी को एक समान ही कहते थे। दोनों को श्री राम के नाम से ही जानते थे। उन्हें बलूचिस्तान में कोई पुजारी नहीं मिला और उन्होंने कुछ मलेच्छों के सिर पर तिलक लगाया। जुर्गन सेफ्लेचनर ने इतिहासकार रोवे का हवाला देते हुए कहा है कि ऐसे निम्न श्रेणी के ब्राह्मणों ने खत्री, लोहाना आदि जैसे वैश्य जातियों के साथ एक सहजीवी संबंध बनाया जो अपने वर्ण की की स्थिति में सुधार हो सके और उनको इसका लाभ भी मिला।